साथियों, सफल होने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है आत्मविश्वास। अगर आप में आत्मविश्वास की कमी है, हीन भावना है, तो आप कभी सफल नहीं हो सकते। तो सफलता के लिए ये आत्मविश्वास बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। आप सभी अपने आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं? हीन भावना के नज़रिए को जीतने और विश्वास बढ़ाना सीखने के लिए यहाँ इस वीडियो में हम 10 आसान परंतु कारगर नियम दे रहे हैं। हजारों लोगों ने इन नियमों का प्रयोग किया है और इन्हें इनके सफल परिणाम मिले हैं। इनके अनुसार चलें और आप भी अपनी शक्तियों में विश्वास कर पाएंगे। आपको भी शक्ति के नए संचार का अनुभव होगा। तो वीडियो को एंड तक देखिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन के टैब को सेलेक्ट कर लें, जिससे कि इस तरह के महत्वपूर्ण वीडियो आपको मिल सकें। तो आइए जानते हैं आत्मविश्वास बढ़ाने के 10 आसान नियम। पहला नियम, अपने दिमाग में यह अमिट छवि बिठा लें कि आप सफल हो रहे हैं। इस छवि को हमेशा स्पष्टता से बनाए रखें, इसे धुंधला न होने दें। आपका मस्तिष्क इस तस्वीर को पूरा करने के रास्ते खोजेगा। कभी भी यह न सोचें कि आप असफल हो रहे हैं। अपनी मानसिक छवि की सच्चाई पर कभी शंका न करें। ऐसा करना बहुत खतरनाक है, क्योंकि मस्तिष्क जो तस्वीर बनाता है वह हमेशा उसे पूरा करने की कोशिश करता है। इसलिए हमेशा सफलता की तस्वीर ही बनाएं, चाहे आपके जीवन में इस क्षण कितनी ही समस्याएं या मुश्किलें क्यों न हों। नियम नंबर 2, जब भी अपनी शक्तियों के बारे में कोई नकारात्मक विचार आपके मन में आए तो इसे समाप्त करने के लिए तत्काल कोई सकारात्मक विचार सोच लें। नियम नंबर 3, अपनी कल्पना में बाधाओं का निर्माण न करें। हर तथाकथित बाधा को कम करके आंकें। अपनी कल्पना में बाधा को बड़ा या विराट न बनाएं। कठिनाइयों को समाप्त करने से पहले उनका अध्ययन और विश्लेषण करना पड़ता है, परंतु उन्हें उनके असली स्वरूप में ही देखना चाहिए। डर के विचारों से उन्हें बड़ा नहीं करना चाहिए। नियम नंबर 4, दूसरे लोगों को देखकर चमत्कृत न हो जाएं और उनकी नकल करने की कोशिश ना करें। आपके रूप में कोई भी उतना प्रभावशाली या योग्य नहीं हो सकता जितने कि आप स्वयं। याद रखें कि ज़्यादातर लोग ऊपर से आत्मविश्वास से भरे दिखते हैं, परंतु अंदर से वे भी अपने बारे में उतने ही डरे हुए और आशंकित होते हैं जितने कि मैं और आप। नियम नंबर 5, हर दिन इन शक्तिशाली शब्दों को दोहराएं। अगर ईश्वर हमारे साथ हो तो कौन हमारे खिलाफ हो सकता है। इन शब्दों को बार-बार दोहराइए।
नियम नंबर छः, किसी योग्य सलाहकार से सलाह लें ताकि आप समझ सकें कि आप जो करते हैं वह आप क्यों करते हैं और किस तरह करना है। अपनी हीन भावना या आत्मशंका की भावनाओं के उद्गम को जानें, जो अक्सर बचपन से शुरू होती है। आत्मज्ञान से ही उपचार संभव होता है। नियम नंबर सात, हर दिन दस बार यह बोलें, हो सके तो जोर से बोलें, मैं ईश्वर की मदद से सारे काम कर सकता हूँ क्योंकि वही मुझे शक्ति देते हैं। नियम नंबर आठ, अपनी योग्यता का सच्चा अनुमान लगाएं और इसे दस प्रतिशत बढ़ा लें। अहंकारी न बने पर आत्मसम्मान विकसित करें। ईश्वर द्वारा खुद को दी हुई शक्तियों में विश्वास करें। नियम नंबर नौ, अपने आप को ईश्वर के हवाले कर दें। ऐसा करने के लिए आपको सिर्फ कहना होगा, मैं ईश्वर के हाथों में हूँ। फिर विश्वास कीजिए कि अभी आपको ईश्वर से वे सभी शक्तियाँ मिल रही हैं जिनकी आपको ज़रूरत है। अपने शरीर में इस शक्ति को प्रभावित होता महसूस कीजिए। महसूस कीजिए कि ईश्वर आपके अंदर है, आपके साथ है। और अब नियम नंबर दस, खुद को याद दिलाएं कि ईश्वर आपके साथ है और इसलिए आपको कोई नहीं हरा सकता। विश्वास कीजिए कि आपको अभी ईश्वर से वो शक्ति प्राप्त हो रही हैं। हम आशा करते हैं कि आत्मविश्वास से संबंधित ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल न भूलिएगा, जिससे कि इस तरह के महत्वपूर्ण वीडियो आपको समय से मिल सके।